आज जो है आप लोगन के हम बताने वाले हैं बहुत इम्पोर्टेंट चीज़, आखिर dream11 में point कैसे मिलेला, आखिर point कैसे मिलता है भाई, क्योंकि point से ही आपका जो है रैंक निर्धारित होता है और point से ही आप पैसा जीतते हो। इसलिए यह जानना बहुत ही आवश्यक है कि dream11 में आपको point कैसे मिलता है। चलिए इसी चीज़ को हम समझाते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग कि dream11 का मोबाइल ऐप ओपन करेंगे। उसके बाद ऊपर में देख रहे हैं ये मुंडी वाला आइकन, ये मुंडी वाला आइकन को हम लोग क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे में आप देखो, यहाँ पर देखो ये वाला आप देख रहे हो मोर लिखा हुआ है, माई इन्फो सेटिंग के नीचे में मोर लिखा हुआ है, मोर को क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए how to play, how to play को क्लिक करना है। अब आपको यह जानना है कि हमको point कैसे मिलता है। तो सबसे पहले आपको किसका point जानना है, फुटबॉल में point कैसे मिलता है। यहाँ पर देखिए आपको क्या जानना है, आपको क्रिकेट में point जानना है या फुटबॉल में जानना है, कबड्डी में जानना है, बेसबॉल में जानना है, स्पोर्ट्स में जानना है, बास्केटबॉल में जानना है कि हॉकी में जानना है। तो जिसमें भी जानना है आपको, मान लीजिए हम उदाहरण के लिए जान लेते हैं कि भाई क्रिकेट में point कैसे मिलता है, तो हम क्या करेंगे, क्रिकेट के ऊपर में यहाँ पर क्लिक, क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, देखिए फैंटेसी Point system, इसके बगल में जो एरो है उसको क्लिक करना है, ठीक है, इसके ऊपर में क्लिक करना है आपको। फैंटेसी Point system जब क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पर क्या-क्या आपको दिखाई देगा। देखिए ये क्रिकेट का है और क्रिकेट में जो है देखिए क्या-क्या लिखा हुआ है, ध्यान से देखिए। ये टी ट्वेंटी हो गया, ओ डी हो गया, टेस्ट हो गया, टी टेन हो गया, सिक्सटी हो गया, हंड्रेड हो गया, other T twenty, other O D, ये हो गया। इसके आगे भी है अदर टेस्ट, ठीक है। तो हम अभी जो है ना केवल टी ट्वेंटी के बारे में बात करते हैं, ये जो टी ट्वेंटी है इसके बारे में बात करते हैं। आपको जिसके बारे में भी जानना है उसको क्लिक कर लेना है। अगर आपको टेस्ट के बारे में जानना है तो आपको टेस्ट को क्लिक करना है। हम अभी टी ट्वेंटी के बारे में बात, बात कर रहे हैं। अगर आप इसको जान लोगे तो बाकी का भी आप जान लोगे। अब टी ट्वेंटी में कैसे point मिलता है थोड़ा समझिए। यहाँ देखिए, ये देखिए क्या लिखा हुआ है, ये देखिए अभी मैं आपको बैटिंग वाला बता रहा हूँ। तो रन का मिलता है एक पॉइंट, बाउंड्री बोनस मिलता है एक पॉइंट, सिक्स, सिक्स अगर मारते हो तो दो पॉइंट, उसके बाद अगर तीस रन मार लेते हो तो प्लस चार पॉइंट हो जाता है। हाफ सेंचुरी में आपका प्लस आठ हो जाता है, सेंचुरी में आपका सोलह हो जाता है। अगर डिसमिसल ऑफ फॉर डक है तो आपका माइनस टू हो जाएगा, समझे। इस तरह से ये पॉइंट यहाँ पर जो है आप मिलता है। अब देखिए नीचे में लिखा हुआ है क्या, ये लिखा हुआ है बॉलिंग पॉइंट, तो बॉलिंग पॉइंट को हम लोग क्लिक करते हैं। बॉलिंग पॉइंट को जब क्लिक करोगे तो उसका भी देखिए Point system दिया गया है। विकेट का प्लस पच्चीस, bonus L P W bowled plus आठ, तीन विकेट बोनस मिलता है। अगर तीन विकेट लेते हो तो प्लस चार पॉइंट मिलता है, चार विकेट बोनस लेते हो तो आठ पॉइंट मिलता है। मतलब आप जो भी टीम बनाते हो, जो जो प्लेयर सेलेक्ट करते हो, तो ये सारे एक्टिविटी वो लोग करता है तो आप उनको पॉइंट मिलेगा। पाँच विकेट अगर लेता है कोई प्लेयर सोलह पॉइंट मिलेगा। मेडन ओवर होगा तो किसी का तो प्लस बारह पॉइंट मिलेगा, समझे। अब देखिए नीचे में है क्या, यहाँ देखिए फील्डिंग पॉइंट, फील्डिंग पॉइंट को क्लिक करते हैं। यहाँ पर फील्डिंग पॉइंट में देखिए, यहाँ पर देखिए क्या क्या मिलता है। कैच कोई लेता है प्लेयर आठ पॉइंट, तीन कैच कोई लेता है तो प्लस चार पॉइंट, स्टंपिंग करता है तो प्लस बारह पॉइंट, रन आउट करता है डायरेक्ट हिट तो प्लस बारह point, run out not a direct hit तो प्लस छः पॉइंट मिलता है, समझे। उसके बाद ये उसका नियम कानून भी है, ये भी आप उसको भी समझ लीजिएगा अच्छे से। तो ये सब पॉइंट है। उसके बाद देखिए अदर पॉइंट लिखा हुआ है ना यहाँ पर, यहाँ देखिए अदर पॉइंट, अदर पॉइंट को क्लिक करने पर आपको अदर पॉइंट मिलेगा। देखिए कैप्टन को मिलता है, आपको बहुत बार बता चुके हैं हम पहले भी, कैप्टन को दो गुना पॉइंट मिलता है, वाइस कैप्टन को डेढ़ गुना पॉइंट मिलता है। मतलब जो भी पॉइंट वो बनाएगा उसका दो गुना हो जाएगा और डेढ़ गुना हो जाएगा। इन अनाउंस लाइनअप्स जो है आपका प्लस चार पॉइंट, ठीक है, प्लेइंग सब्स्टिट्यूट में प्लस चार पॉइंट मिलता है। उसके बाद उसी तरह से इकोनॉमी रेट पॉइंट्स हैं, उसमें देखिए बिलो पाँच रन ओवर, तो यहाँ पर देखिए आपको क्या मिल रहा है, प्लस छः point, between five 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 से five point nine nine run पर ओवर प्लस चार पॉइंट। तो इसी तरह से देखिए ये पॉइंट आपको यहाँ पर मिल रहा है। स्ट्राइक रेट पॉइंट है जो, वो भी देख सकते हो यहाँ पर। यहाँ पर देखिए उसका अलग पॉइंट मिल रहा है। यहाँ देखिए एबव एक सौ सत्तर रन पर हंड्रेड बॉल प्लस छः पॉइंट, ठीक है, बिटवीन एक सौ पचास से एक सौ सत्तर रन पर हंड्रेड बॉल्स प्लस चार पॉइंट। तो ये आपको इस तरह से पॉइंट मिलता है, यह देखने की चीज़ है। अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट में जो है आप यहाँ पर भी पढ़ सकते हो, इसके ये सब भी दिया गया है अदर पॉइंट में, तो ये सब आपको पढ़ने की ज़रूरत है। मैं वीडियो को जो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहता हूँ, समझे। तो ये आपका फैंटासी पॉइंट्स है टी ट्वेंटी का, जो मैं बता दिया। अगर ओडी का देखना है तो ओडी को क्लिक कर दो, टेस्ट का देखना है टेस्ट का कर दो, टी टेन देख लो, सिक्सटी देख लो, तो ये सारा क्रिकेट के अंदर में है। अगर फुटबॉल देखना है आपको तो ऊपर से जो है ना आपको फुटबॉल को क्लिक करना पड़ेगा, तो फुटबॉल में कैसे पॉइंट मिलता है वो आपको बताएगा, समझे।
तो अगर आपको फुटबॉल का भी जानना है तो हमको कमेंट करके बताइएगा, मैं फुटबॉल का भी पॉइंट बता दूंगा, कोई टेंशन नहीं है, है ना। तो आप जब अपना टीम बनाते हो, जो जो प्लेयर चूज करते हो, वो जैसा जैसा एक्टिविटी करेगा, रन लेगा, कैच लेगा, एलबीडब्ल्यू करेगा, विकेट लेगा, पॉइंट उसको मिलता रहेगा। कैप्टन को दो गुना और वाइस कैप्टन को डेढ़ गुना पॉइंट मिलेगा सबसे ज़्यादा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, बढ़िया टीम बढ़िया पॉइंट। तो दोस्तों यहाँ पर भैया अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट करके बताइएगा, मैं फिर से वीडियो बना दूंगा। आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई भी सवाल हो, क्वेश्चन हो, लजाना नहीं है, कमेंट कीजिए, हम आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाएंगे। और dream11 अगर ज्वाइन करना है तो हमारे referral code से आप उसको ज्वाइन कीजिए ताकि आपको दो सौ रुपये का फ़ायदा भी मिल जाए, समझे। और referral code मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।